नमस्कार, आप LiveCities देख रहे हैं, मैं हूं गरिमा भारती। आज से कोविड वैक्सीनेशन के लिए Registration शुरू हो गया है। वो लोग जो 18 साल के ऊपर हैं, जिन्हें 1 मई से वैक्सीन लगनी है, उसके लिए Registration की प्रक्रिया आज शाम 4 बजे से ही शुरू हो चुकी है। हमने आपको सभी चीज़ें बताई कि किस प्रकार से आप Registration करवा सकते हैं, लेकिन हमने 4 बजे भी प्रयास किया था, उस समय हो सकता है कि लोड बहुत ज़्यादा हो वेबसाइट पर, इसलिए खुल नहीं रहा था। लेकिन एक बार फिर से हम आपको रजिस्टर करके दिखाएंगे कि किस तरह से रजिस्टर कर सकते हैं और साथ ही साथ ये भी हम लोग चेक कर लेंगे कि क्या अपॉइंटमेंट मिल रहा है, वैक्सीन्स अवेलेबल है या नहीं है। तो आइए खोल के देखते हैं वो वेबसाइट और शुरुआत करते हैं कि कर सभी स्टेप्स आपको बताते हैं। सबसे पहले आपको गूगल खोलना है और वहाँ पर हमने आपको जो वेबसाइट बताई थी सेल्फ रजिस्ट्रेशन डॉट कॉम, आपको उस पर जाना है। Self registration dot CoWIN dot G O V dot I N आपको टाइप करना है और उस वेबसाइट पर आपको जाना है। आपके सामने कुछ ऐसा पेज खुलेगा, आप देख पा रहे होंगे अपनी स्क्रीन पर ministry of health and family welfare की तरफ से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ये पेज आपके पास खुल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं रजिस्टर और साइन इन फॉर वैक्सीनेशन लिखा हुआ है और यहाँ पर आप आरोग्य सेतु ऐप के द्वारा भी साइन इन कर सकते हैं, उमंग के द्वारा, लेकिन मैं यहाँ पर फ़ोन नंबर के द्वारा रजिस्टर करने जा रही हूँ। तो आप भी फ़ोन नंबर टाइप करके, अपना मोबाइल नंबर टाइप करके ओटीपी पा सकते हैं। तो फ़ोन नंबर इसमें टाइप करने के बाद आपको गेट ओटीपी पे क्लिक करना है, तब जाकर आपके इस मोबाइल नंबर पर आपको ओटीपी मिलेगा। ओटीपी मेरे नंबर पर आ चुका है, इसको यहाँ पर आपको समय रहते टाइप करना है। तो मैंने ओटीपी यहाँ पर डाल दिया है, आप देख सकते हैं। अब वेरीफाई एंड प्रोसीड पे आपको क्लिक करना है। जब आपका ओटीपी वेरीफाइड हो जाएगा तो आपके सामने कुछ ऐसा पेज खुलेगा और यहाँ पर लिखा हुआ है कि you can register 4 members with 1 mobile number, यानी कि एक मोबाइल नंबर पर आप 4 लोगों को रजिस्टर कर सकते हैं। आपके परिवार वाले वो हो सकते हैं या फिर कोई भी 4 लोग जो आपसे जुड़े हुए हों। ऐसा आइकन भी यही दिखा रहा है। आपको अब रजिस्टर मेंबर पर जाकर क्लिक करना है। अब फ़ोटो या फिर आईडी प्रूफ का ऑप्शन यहाँ पर दे रहा है और फ़ोटो आईडी नंबर, नाम, जेंडर और ईयर ऑफ बर्थ, उसके बाद रजिस्टर। तो जैसे ही आप रजिस्टर फॉर वैक्सीनेशन वाला पेज आपके सामने खुल जाता है तो यहाँ पर आपको पर्सनल डिटेल्स भरने होंगे और ये भी बताना होगा कि आप कौन सा आईडी प्रूफ इसमें लगाने जा रहे हैं। तो आप देखिए, पहला तो आया है फ़ोटो आईडी प्रूफ का ऑप्शन। अगर इसमें आप पहले क्लिक करते हैं तो आपको इसमें 5 ऑप्शंस नज़र आ रहे होंगे। पहला आधार कार्ड है, दूसरा ड्राइविंग लाइसेंस, तीसरा पैन कार्ड, चौथा पासपोर्ट और पांचवा जो है वो पेंशन पासबुक है। तो आप इन पाँच में से कोई भी कागजात को यहाँ पर वेरिफिकेशन के लिए डाल सकते हैं। तो मैं फ़िलहाल आधार कार्ड से रजिस्टर करना चाहूँगी, तो मैंने आधार कार्ड पर क्लिक किया है। तो दूसरा जो ऑप्शन आता है वो आधार कार्ड नंबर का आता है। तो आपको यहाँ पर आधार कार्ड का जो आपका नंबर है वो डालना होगा। तो मैंने यहाँ पर आधार कार्ड का नंबर भी डाल दिया है। उसके बाद आधार कार्ड में आपका जो नाम है वो आपको यहाँ पर टाइप करना है। तो मैं गरिमा भारती लिख रही हूँ, जो मेरा नाम है, जो आधार कार्ड में नाम है वो। फिर आगे का जो ऑप्शन है वो जेंडर का है, मेल, फीमेल और अदर्स। तो मैंने फीमेल पे क्लिक किया है। अगला जो कॉलम है वो ईयर ऑफ बर्थ का है और यहाँ कहा गया है कि आधार कार्ड में जो ईयर ऑफ बर्थ है उसी फॉर्मेट में आपको यहाँ पर उसे डालना है। तो आपको पता भी है कि वैक्सीनेशन जो हो रहा है वो उम्र के आधार पर ही हो रहा है, तो ईयर ऑफ बर्थ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि ये वेरीफाई किया जा सके कि आप एलिजिबल हैं या नहीं हैं वैक्सीन लेने के लिए। तो मेरे आधार कार्ड में मेरा जो रियल एज है मैं वो डाल रही हूँ। ईयर ऑफ बर्थ यहाँ पर आपको डालना है, यानी कि जिस साल में आप पैदा हुए हैं आधार कार्ड में जो चीज़ रजिस्टर है आपको वो यहाँ पर डालनी है। तो मैंने अपने सारे डिटेल्स भर लिए हैं। मैंने आधार कार्ड का ऑप्शन लिया था, आधार नंबर डाला, अपना नाम, जेंडर चूज़ किया और अंत में आपको ईयर ऑफ बर्थ डालना है। तो ईयर ऑफ बर्थ डालने के बाद अंत में जो एक आइकन है रजिस्टर का, आपको उस पर क्लिक करना है, जिसके बाद Registration हो जाएगा। तो सारी चीज़ें भरने के बाद एक और टैब जो है रजिस्टर्ड होने के बाद पूरा अकाउंट डिटेल्स के साथ वो खुल चुका है। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं अकाउंट डिटेल्स दिए हुए हैं और आप देख सकते हैं कि मेरे नाम के ऊपर लिखा हुआ है नॉट वैक्सीनेटेड, यानी कि अभी तक मैंने वैक्सीन नहीं ली है, ये इस चीज़ को दिखाता है। और डोज़ वन आपको पता है कि डोजेस के हिसाब से यहाँ पर वैक्सीन मिल रही है, तो डोज़ वन के लिए अपॉइंटमेंट अभी तक शेड्यूल नहीं किया गया है। तो यहाँ पर एक और आइकन है जहाँ से आप शेड्यूल कर सकते हैं, यानी कि आप अपना अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं जब आपको वैक्सीन लगवाना है। और एक चीज़ नीचे है कि आप ऐड मेंबर कर सकते हैं, यानी कि जैसा पहले हमने आपको बताया एक नंबर पर चार लोग कोरोना की वैक्सीन ले सकते हैं। तो यहाँ पर मेंबर को ऐड करने का ऑप्शन है, लेकिन फ़िलहाल हम अपॉइंटमेंट्स चेक करने वाले हैं कि वैक्सीन्स की अवेलेबिलिटी कहाँ कहाँ है और कितनी है। तो शेड्यूल में हम क्लिक करते हैं।
तो नीचे एक और आइकन खुला है जहां पर आपका नेम टैब है और साइड में लिखा हुआ है शेड्यूल नाउ, उस पर क्लिक करेंगे तो एक और पेज आपके सामने खुलेगा। आप देख सकते हैं बुक अपॉइंटमेंट फॉर वैक्सीनेशन लिखा हुआ आया है और यहाँ पर स्ट्रिक्टली लिखा है कि 18 टू 44 ईयर यानी कि 18 से 44 साल के बीच के लोगों के लिए आ, ये जो है प्रोसेस हो रहा है फ़िलहाल। तो यहाँ पर भी आपको दो ऑप्शंस मिलेंगे, सर्च बाय पिन और सर्च बाय डिस्ट्रिक्ट। तो आप दोनों ही ऑप्शंस में से कोई एक चूज़ कर सकते हैं। अगर आप सर्च बाय पिन करेंगे तो आपको अपना पिन नंबर डालना होगा। मैं पटना में हूँ तो यहाँ का पिन मैं डाल रही हूँ और पिन नंबर डालने के बाद, पिन कोड डालने के बाद फिर से सर्च करना है कि यहाँ पर अवेलेबल है या नहीं वैक्सीन। तो देख सकते हैं आप ये पूरा खुल चुका है कि पटना में कहाँ कहाँ पर वैक्सीनेशन सेंटर्स हैं। तो इतने सारे नाम सामने आ रहे हैं। अब हम चेक करेंगे कि कौन-कौन से दिन में वैक्सीन अवेलेबल है, कहाँ पर है, ये सारी चीज़ें हम चेक करने जा रहे हैं। तो जैसा कि मैंने पिन कोड डाल दिया, उसके बाद आप देख सकते हैं ये पूरा नया पेज खुला है। तो इस पिन कोड के अंतर्गत आने वाले सभी वैक्सीनेशन सेंटर्स के नाम यहाँ पर आ गए हैं, उनकी पूरी लिस्ट आ गई है और ऊपर आप देख सकते हैं कि डेट भी दिया हुआ है। और ये जो येलो मार्क है वो आप समझिए कि इतने वैक्सीन्स यहाँ पर बाकी हैं और ये अवेलेबल है जहाँ पर ग्रीन मार्क है, और जहाँ एनए है तो वहाँ समझ लीजिए कि नॉट अवेलेबल है। तो हमें 29-30 तारीख पर तो नहीं जाना है। खैर एक तारीख जब से 18 साल से ऊपर के लोगों को वैक्सीन लगनी है उसे चेक करते हैं। तो पहला जो गर्दनी बाग हॉस्पिटल है वहाँ तो कुछ दिख नहीं रहा है और एक गर्दनी बाग हॉस्पिटल है, लेकिन एक चीज़ आप इसके नीचे देख सकते हैं, minimum age limit for booking 45 plus लिखा हुआ है, यानी कि 45 साल से ऊपर के लोगों को यहाँ पर वैक्सीन लगने जा रही है। लेकिन फिर भी हम एक तारीख वाला जो सोलह वैक्सीन्स की जो दिखा रही है यहाँ पर अवेलेबिलिटी उसे चेक करेंगे। तो इस पर क्लिक करके देखते हैं तो क्या होता है। जब मैंने एक मई के दिन गर्दनी बाग हॉस्पिटल के सामने इसे क्लिक किया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऊपर minimum age limit is 45 years और इस सेंटर पर 45 साल के ऊपर के ही लोगों को वैक्सीन लग सकती है, ये दिखाया जा रहा है। 2 मई को भी अगर चेक किया जाए तो फिर भी यही आ, आ रहा है। अगर दूसरे अस्पतालों में देखें तो आ, कहीं पर भी 1 मई के बाद कोई वैक्सीन आपको नज़र नहीं आ रही होगी। लेकिन एक और अस्पताल है LNJP hospital, यहाँ पर भी चेक कर लेते हैं। 1 मई को आ, सेम चीज़ दिखाई जा रही है और फिर 3 मई की भी डेट पे यही सेम चीज़ दिखाई दे रही है। तो फ़िलहाल Registration तो शुरू हो गया है, हमने रजिस्टर भी कर लिया है, लेकिन अभी आ, जो बिहार में 18 साल के ऊपर के लोग हैं उनको वैक्सीन।
लग जाए ऐसा कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। लेकिन एक चीज़ और यहाँ पर लिखी गई है कि if slots are not currently available it will be open soon, please check again in some time, we regret the inconvenience. यानी कि अगर फ़िलहाल स्लॉट नहीं खुल रहा है तो आने वाले कुछ समय में हो सकता है ये खुल जाए, क्योंकि पूरा का जो पूरा प्रोसेस है वो सरकारी है, उसको होने में समय लग सकता है। हालांकि आज से आप रजिस्टर कर सकते हैं और सेम डिटेल्स के साथ आप कभी भी इस पूरे प्रोसेस को चेक कर सकते हैं, अपना अपॉइंटमेंट बुक करा सकते हैं कि आपको आपके एरिया या फिर पिन कोड के हिसाब से कौन-कौन से अस्पतालों में जाकर वैक्सीनेट होना है और आपको किस दिन का अपॉइंटमेंट मिलता है। तो आप समय-समय पर इसे चेक करते रहें, क्योंकि हमने अभी चेक करके देखा तो एक मई के बाद वैक्सीन जो अवेलेबल दिख रही है वो 45 साल से ज़्यादा की उम्र के लोगों के लिए है और आ, बाकी जितने भी अस्पताल हैं वहाँ पर वैक्सीन फ़िलहाल नॉट अवेलेबल बताया जा रहा है। तो देखने वाली बात ये होगी कि आखिर Registration की प्रक्रिया तो शुरू हो गई है, अपॉइंटमेंट कब तक मिल पाता है। जो भी 18 साल के ऊपर के लोग हैं जो रजिस्टर करवा चुके हैं उनका अपॉइंटमेंट बुक कब तक होता है बिहार में। फ़िलहाल आप ट्राई करते रहिए, क्योंकि वैक्सीन लगाना तो बहुत ज़रूरी है ही। आपको पूरी कोशिश करनी चाहिए कि आपका अपॉइंटमेंट बुक हो जाए और आप जल्द से जल्द वैक्सीनेटेड हो जाएँ, क्योंकि कोरोना के संक्रमण का खतरा आपसे थोड़ा दूर चले जाए। LiveCities के साथ बने रहें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें और साथ ही साथ आप हमें Twitter पर भी फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद।